सब टीवी के शो Alibaba एक अंदाज अनदेखा में अब एक बार फिर से एक लीड करैक्टर की रिप्लेसमेंट होने जा रही है। तो चलिए जानते हैं कि आखिर अब शो को किसने छोड़ा और उनको कौन रिप्लेस कर रहा है। शो के मुख्य विलेन इब्लिस, जिनका की रोल शो में Karthik Jayaram निभा रहे थे, अब इन्होंने शो को छोड़ने का फैसला किया है। हालांकि सिया के राम fame actor Karthik Jayaram show को क्यों छोड़ रहे हैं, इस बात को लेकर फिलहाल कोई भी इंफॉर्मेशन सामने नहीं आई है। लेकिन अब शो के नए इब्लिस बनेंगे एक्टर Arav Chaudhary. Arav Chaudhary Iblis का किरदार निभाने को लेकर कहते हैं, कम से कम कहने के लिए एक बुरे चरित्र को चित्रित करना चुनौतीपूर्ण है और मुझे यकीन है कि दर्शक इसे सराहेंगे। इब्लिस अब तक मेरे द्वारा निभाए गए सभी किरदारों से अलग हैं। मैं इस चरित्र की ऊर्जा को बॉलीवुड के कुछ सबसे बड़े खलनायकों के समान ही मानता हूँ। मैं सायंतनी के साथ फिर से काम करने के लिए भी उत्सुक हूँ और हम पहले ही सेट पर एक दूसरे के साथ बातचीत कर चुके हैं। मेरा लक्ष्य एक अविस्मरणीय प्रदर्शन देना है जो दर्शकों पर अपनी छाप छोड़े। सोनी सब के साथ यह मेरा पहला जुड़ाव है और सोनी सब परिवार का हिस्सा बनना मेरे लिए सौभाग्य की बात है। एक्टर Arav Chaudhary की बात करें तो ये इससे पहले भारत का वीरपुत्र महाराणा प्रताप, महाभारत और झांसी की रानी जैसे कई शोज़ का हिस्सा रहे। तो वहीं इन दिनों कलर्स के शो ससुराल सिमर का सीजन टू में दिखाई दिए हैं। तो अब यह देखने वाली बात होगी कि आखिर Arav Chaudhary को नए इब्लिस के किरदार में कितना पसंद किया जाता है। आप शो में इनकी एंट्री को लेकर कितने एक्साइटेड हैं, हमें बताइए नीचे कमेंट सेक्शन में। इस वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।